हेलो फ्रेंड्स, हम प्रोडक्ट एंड सर्विसेज के बारे में पढ़ रहे थे। इससे पिछली वीडियो में हमने पढ़ा था जो हमारी मनी रिमिटेंस होती है उसके बारे में। आज हम पढ़ेंगे पोस्ट ऑफिस सेविंग स्कीम्स। जो हमारे पोस्ट ऑफिस होते हैं, जो हमारे डाकघर हैं, उसमें कौन कौन सी सेविंग की स्कीम्स होती हैं। तो इसमें सबसे पहले हमारे पास आती है post office saving scheme, S B कहते हैं जिसे, national saving recurring deposit account, national saving time deposit account, national saving monthly income scheme, senior citizen saving scheme account, public provident fund, Sukanya Samriddhi account, national saving certificates and Kisan Vikas Patra. तो ये वाली हमारे पास जो जितनी भी स्कीम्स हैं हमारे पोस्ट ऑफिस की सेविंग स्कीम्स हैं। अब हम इनके बारे में डिटेल में पढ़ते हैं। सबसे पहले हमारे पास जो आती है post office saving account S B, interest rate four percent per annum of on individual और जॉइंट अकाउंट। तो जो हमारा पोस्ट ऑफिस का सेविंग अकाउंट होता है उसमें हमें कैसे इंटरेस्ट मिलता है, पर एनुम, बार प्रति वर्ष के हिसाब से, ठीक है, वार्षिक दर से उसमें हमें इंटरेस्ट मिलता है चार परसेंट, चाहे वो इंडिविजुअल हो, चाहे एक व्यक्ति ने खुलवाया हो, चाहे दो व्यक्तियों ने मिलकर खुलवाया हो, या जॉइंट अकाउंट हो जिसे, ठीक है। Minimum amount for account opening, अब जो अकाउंट ओपन होता है मिनिमम कितने रुपए से करवा सकते हैं, फाइव हंड्रेड रुपये से। हू कैन ओपन, अब जो हमारा पोस्ट ऑफिस सेविंग अकाउंट है उसे खुलवा कौन सकता है, सिंगल एडल्ट, कोई भी एकल वयस्क जो होगा वो खुलवा सकता है। टू एडल्ट्स जॉइंट ए और जॉइंट बी, दो एडल्ट्स मिलकर, दो वयस्क मिलकर भी खुलवा सकते हैं। एक guardian on behalf of minor, तो एक माइनर भी खुलवा सकता है, बट किसके थ्रू खुलेगा उसका, उसके जो गार्डियन होंगे, उसके जो संरक्षक होंगे उनके थ्रू वो खुलवा सकता है। एक guardian on behalf of person of unsound mind, तो जिसका माइंड काम नहीं करता वो वाला व्यक्ति भी खुलवा सकता है, बट किसके थ्रू, वो भी गार्डियन के थ्रू खुलवा सकता है। माइनर अबव टेन ईयर्स, अब जो हमारा माइनर है जो टेन ईयर से ऊपर है वो भी खुलवा सकता है, बट वो खुद के नाम पर भी खुलवा सकता है। One individual only one account, single account and one joint account, तो जो हमारा एक व्यक्ति होगा उसका केवल एक ही खाता खुलेगा, है ना, उसके ये और एक जॉइंट खुल सकता है। In case death of joint holder, surviving holder will be the sole holder. अगर हमारे पास अगर किसी ने जॉइंट अकाउंट खुलवाया है, अगर उसमें से एक व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो जो दूसरा व्यक्ति बच जाएगा उस खाते का पूरे का पूरा मालिक कौन हो जाएगा, वो वाला दूसरा जो सर्वाइविंग होगा, जो जीवित व्यक्ति होगा वो हो जाएगा। Conversion of single to joint account and vice versa not allowed. अगर आपने पोस्ट ऑफिस में सिंगल अकाउंट खुलवाया है या जॉइंट अकाउंट खुलवाया है, ठीक है, अगर मान लीजिए आपने जॉइंट अकाउंट खुलवाया, आप चाहते हो कि उसे सिंगल अकाउंट में कन्वर्ट करना या फिर सिंगल से आप उसको जॉइंट अकाउंट में कन्वर्ट करना चाहते हो, तो ये अलो नहीं है, आप इसको नहीं कर सकते हैं। Nomination mandatory at time of opening account, तो जो नामांकन होगा वो जब आप अकाउंट खोलते हो वो करना ज़रूरी है, वो अनिवार्य है। डिपॉजिट एंड विड्रॉल, अब उसमें जमा और निकासी आप कैसे कर सकते हैं। मिनिमम डिपॉजिट फर्स्ट टाइम, जब आप फर्स्ट टाइम डिपॉजिट करेंगे तो वो मिनिमम फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपको करने पड़ेंगे। Subsequent deposit not less than ten rupees. उसके बाद आप अगर डिपॉजिट करना चाहते हो, आपने पहली बार जब डिपॉजिट किया तो मिनिमम फाइव हंड्रेड रुपीज़ करने पड़ेंगे। उसके बाद जब अगली बार आप डिपॉजिट करना चाहते हैं तो आप दस रुपये से कम डिपॉजिट नहीं कर सकते हैं। मिनिमम विड्रॉल लिमिट, अगर आप निकासी करना चाहते हैं तो मिनिमम फिफ्टी रुपीज़ की कर सकते हैं। मैक्सिमम डिपॉजिट के लिए कोई लिमिट नहीं है। No withdrawal permitted after minimum balance five hundred rupees. जब बैलेंस फाइव हंड्रेड रुपीज़ हो गया, मिनिमम बैलेंस है इतना आपको अकाउंट में रखना है, इसके बाद आप उसको विड्रॉल नहीं कर सकते हैं। Not maintain minimum balance five hundred rupees, deduction hundred rupees. अगर आपने मेंटेन नहीं किया अपना बैलेंस, जो अकाउंट का मिनिमम बैलेंस है फाइव हंड्रेड रुपीज़, वो आप मेंटेन नहीं करते हैं तो उसके लिए आपको जो अकाउंट से सौ रुपया कट जाएगा, उसको डिडक्ट कर लिया जाएगा। Interest, interest up to ten thousand rupees earned in financial year accepted from income tax. तो जो इंटरेस्ट, जो आपने ब्याज आपको दस हज़ार रुपये से कम है, एक फाइनेंशियल ईयर में दस हज़ार से कम का ब्याज जो भी होगा वो एक्सेप्ट, उसको इनकम टैक्स से छूट होगी, ठीक है, उस पर कोई भी इनकम टैक्स नहीं लगेगा। बट दस हज़ार से ऊपर होगा तो उस पर इनकम टैक्स लगेगा। If no deposit withdrawal in account for three years treated as silent और डोरमेंट। तो अगर आपने तीन साल तक अपने अकाउंट में ना ही डिपॉजिट करा है, ना ही आपने कोई विड्रॉल करा है, तो उसे साइलेंट अकाउंट मानना चाहेगा। Cheque book ten leaves free. तो जो आपकी post office saving bank account की कॉपी है, उसका अगर आप चेक बुक लेना चाहते हैं तो आपको चेक बुक मिलेगी, उसमें टेन लीव्स आपको फ्री मिलेंगे, उसके जो दस पेज होंगे वो आपको फ्री मिलेंगे, जो चेक्स होंगे। उसके बाद दस के बाद जितने भी आपके चेक होंगे, एक चेक के लिए आपको दो रुपये देने पड़ेंगे। नॉट अलोन पेंशन अकाउंट, तो जो हमारा पोस्ट ऑफिस सेविंग अकाउंट है उसमें आपको पेंशन अकाउंट अलो नहीं है। उसके बाद हमारा आता है रिकरिंग डिपॉजिट अकाउंट आरडी, जिसे हम आरडी कहते हैं, ठीक है। ये हमारी कितने साल के लिए होती है, फाइव ईयर आरडी अकाउंट। तो जो हमारी आरडी होती है फाइव पाँच वर्ष के लिए होती है। Interest rate five point eight percent per annum quarterly. तो इसमें फ्रेंड्स आपको जो जितने भी इंटरेस्ट रेट्स हैं इनका आपको एग्जाम से जस्ट पहले मैं आपको एक वीडियो दूंगा, ताकि अगर उसमें कुछ भी चेंज वगैरह हुआ हो तब आप उसको देख लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है कुछ चेंज हो जाए तो फिर आप अब भी याद करेंगे, फिर बाद में भी याद करेंगे तो फिर वो कंफ्यूज हो जाता है। तो इसलिए आपको इसका एक मैं बाद में भी वीडियो दे दूंगा। इंटरेस्ट रेट जो आरडी पे है फिलहाल वो five point eight percent per annum है, वार्षिक जो फाइव पॉइंट एट परसेंट है। Maximum amount for minimum amount for opening, जो हमारा आरडी अकाउंट है मिनिमम हम कितने से खुलवा सकते हैं, तो हंड्रेड रुपीज़ से खुलवा सकते हैं। And any amount in multiple of ten rupees, तो टेन रुपी के मल्टीपल में आप जितना भी आपका बनता है टेन रुपी के, चाहे एक सौ दस से एक सौ बीस, चाहे फाइव हंड्रेड, तो ऐसे करके दस रुपये के मल्टीपल में होना चाहिए। तो आप उस अमाउंट से भी अपना अकाउंट खुलवा सकते हैं आरडी का। नो मैक्सिमम लिमिट, और इसके लिए मैक्सिमम लिमिट कुछ भी नहीं है।
Who can open, अब जो हमारा आरडी का अकाउंट है उसको खुलवा कौन सकता है? ए सिंगल एडल्ट, एक अकेला वयस्क। जॉइंट अकाउंट अगर चाहें तो जॉइंट भी खुलवा सकते हैं, अप टू थ्री एडल्ट्स, तीन वयस्क मिलकर जॉइंट अकाउंट भी खुलवा सकते हैं। ए गार्डियन ऑन बिहाफ, तो एक गार्डियन भी खुलवा सकता है, किसके बिहाफ पर? पर्सन ऑफ अनसाउंड माइंड, ठीक है, दिमागी रूप से कमज़ोर इंसान के बिहाफ पर, या फिर माइनर, ठीक है, ये दोनों भी किसके थ्रू खुलवा सकते हैं? गार्डियन के through. A minor above ten years, एक माइनर जो दस साल से ऊपर है वो खुद के नाम पर भी खुलवा सकता है। Any number of accounts can be open, अब जो हमारे आर डी अकाउंट्स हैं वो जितने मर्जी हम खुलवा सकते हैं पोस्ट ऑफिस में, कोई लिमिट नहीं है। बट जो हमारा सेविंग अकाउंट है उसमें लिमिट है, हम सिर्फ एक ही अकाउंट खुलवा सकते हैं इंडिविजुअल और दूसरा ज्वाइंट। मंथली डिपॉजिट, अब महीने में हम डिपॉजिट कैसे करेंगे? Account open first calendar day to fifteenth calendar day. अब जो हमारा अकाउंट खुला है पहली तारीख से लेके पंद्रह तारीख तक। Deposit before fifteenth of calendar day, तो जो हमारा उस महीने की पंद्रह तारीख होगी उससे पहले हमको डिपॉजिट करना पड़ेगा, वरना उस पर पेनल्टी लगेगी। Sixteenth calendar day to last calendar day, अब सोलह तारीख से लेकर जो हमारे महीने का आखिरी दिन होगा तब तक अगर हमने कोई अकाउंट खुलवाया तो हम deposit on any day of month, तो हम महीने के किसी भी दिन में उसमें डिपॉजिट कर सकते हैं। If not paid default fees one rupee per hundred rupees, अगर हम नहीं पे करते हैं उसको टाइम से, ठीक है, जो हमारी कंडीशन है उसके हिसाब से नहीं पे करते हैं तो उसमें हमें डिफ़ॉल्ट फीस देनी पड़ेगी, प्रत्येक सौ ग्राम पर एक सौ रुपये पर एक रुपया लगेगा। After four regular defaults account become discontinued, अगर हमने चार रेगुलर डिफ़ॉल्ट कर दिए तो हमें जो अकाउंट होगा वो डिसकंटिन्यू हो जाएगा। Revive with within two months from fourth default, जो जो हमारा फोर्थ डिफ़ॉल्ट हुआ होगा उसके दो महीने के अंदर हम उसको रिवाइव करवा सकते हैं, हम अकाउंट को पुनः रिवाइव करवा सकते हैं। Advance deposit, rebate on advance deposit for at least six installments, तो जो हमारा हम अगर चाहें तो एडवांस में भी डिपॉजिट कर सकते हैं, जो हमारी इंस्टॉलमेंट्स होंगी जो हम महीने में एक बार जमा करवाते हैं हम उनको इकट्ठा भी जमा करवा सकते हैं छः महीने के लिए। तो इसके लिए क्या है, कम से कम छः इंस्टॉलमेंट्स आपको एक साथ जमा करवानी पड़ती है। Hundred rupees denomination rebate ten rupees for six months and forty rupees for twelve months. तो अगर हम एडवांस में डिपॉजिट करते हैं, अगर हम छः महीने के लिए एडवांस डिपॉजिट करते हैं तो हमें दस रुपये का रिबेट मिलेगा, अगर हम ट्वेल्व मंथ्स के लिए करते हैं तो हमें फोर्टी रुपीज़ का रिबेट मिल जाएगा। लोन, अब हम लोन की बात करते हैं, अगर हमें आरडी में लोन चाहिए after twelve installments and account is continue for one year, तो अगर लोन लेना है तो हम ले सकते हैं आरडी में, बट उसके लिए क्या कंडीशन है कि हम बारह इंस्टॉलमेंट्स के बाद, ठीक है, बारह किस्तें जमा करवाने के बाद ही लोन ले सकते हैं और अकाउंट है वो कंटिन्यू होना चाहिए एक साल तक लगातार वो कंटिन्यू होना चाहिए।
Loan can repaid in one lump sum और इक्वल मंथली इंस्टॉलमेंट। तो जो लोन होगा उसको वापस कैसे करेंगे, एक ही बार में भी कर सकते हैं और फिर उसकी या फिर उसकी इक्वल मंथली इंस्टॉलमेंट्स में भी उसको भर सकते हैं। If loan not repaid before maturity, अगर हमने जो लोन लिया है उसको रीपे नहीं किया मैच्योरिटी से पहले तो क्या होगा, लोन प्लस उसका जो इंटरेस्ट बना होगा, ठीक है, डिडक्टेड फ्रॉम मैच्योरिटी वैल्यू, जो भी मैच्योरिटी वैल्यू बनी होगी उसमें से वो डिडक्ट कर लिया जाएगा। RD account premature closed after three years thirty six months. तो जो हमारी आरडी अकाउंट है अगर हम उसको बंद करना चाहते हैं, उसको प्री मैच्योर ही क्लोज करवाना चाहते हैं तो हम तीन साल के बाद करवा सकते हैं, यानी कि थर्टी सिक्स मंथ्स के बाद करवा सकते हैं। RD can extended for further five years, और जो आरडी है हम उसे फर्दर पाँच साल के लिए और बढ़ा सकते हैं। अब जो मैच्योरिटी हुई उसकी, उसके बाद उसको पाँच साल के लिए और बढ़ाया जा सकता है। नेक्स्ट आती है हमारी TD, time deposit account. Interest payable annually but calculated calculated quarterly. तो जो हमारा टाइम डिपॉजिट अकाउंट है उसमें हमारा जो इंटरेस्ट है वो कैसे पे होता है, वो एनुअली पे होता है वार्षिक दर से, बट उसे कैलकुलेट कैसे किया जाता है, क्वार्टरली किया जाता है। Minimum amount for account opening, अब जो हमारा टीडी का अकाउंट है मिनिमम हम कितने रुपए से खुलवा सकते हैं, तो एक हज़ार रुपये से उसको मिनिमम खुलवा सकते हैं इन मल्टीपल ऑफ हंड्रेड रुपीज़। तो सौ रुपये के मल्टीपल में उसे हम खुलवा सकते हैं मिनिमम एक हज़ार रुपया, और उसके बाद हम सौ रुपये के मल्टीपल में उसको देखते जाएंगे उतने में खुलवा सकते हैं। एंड नो मैक्सिमम लिमिट, और इसमें कोई भी मैक्सिमम लिमिट नहीं है। Who can open, अब जो हमारा टीडी अकाउंट है उसको कौन खुलवा सकता है, ए सिंगल एडल्ट, एक सिंग अकेला जो एक एकल वयस्क खुलवा सकता है। Joint account up to three adults, और जॉइंट अकाउंट में थ्री एडल्ट्स, तीन वयस्क खुलवा सकते हैं। A guardian on behalf of minor person of unsound mind, तो माइनर और या फिर जो दिमागी रूप से कमज़ोर है वो भी खुलवा सकते हैं, बट किसके थ्रू, गार्डियन के थ्रू। माइनर अबव टेन ईयर्स, तो एक माइनर भी खुलवा सकता है, दो दस साल के ऊपर है। Any number of accounts can be opened, तो जो हमारा टीडी अकाउंट है उसमें हम एक ही पोस्ट ऑफिस में एक से ज़्यादा अकाउंट भी खुलवा सकते हैं। अकाउंट टाइप्स, अब जो हमारे टीडी होती है उसमें अकाउंट्स कितने टाइप के होते हैं, उसमें चार टाइप के अकाउंट होते हैं, एक एक ईयर के लिए, टू इयर्स के लिए, थ्री इयर्स के लिए और फाइव इयर्स के लिए। जो फाइव ईयर टीडी होती है exempted from income tax benefits of section eighty C income tax nineteen sixty one. तो जो हमारा फाइव ईयर टीडी होता है उसमें हमें इनकम टैक्स जो होती है उसमें छूट मिल जाती है। जो हमारा सेक्शन एट्टी सी है इनकम टैक्स नाइनटीन सिक्सटी वन उसके अंडर इसमें इसको छूट है। Exemption of extension of account from for another tenure for which account was initially opened. तो अगर हमने जो हमारा अकाउंट है अगर उसको मैच्योरिटी डेट के बाद हमने आगे बढ़ाना है तो हम बढ़ा सकते हैं। मान लीजिए आपने एक साल के लिए खुलवाया था तो आप फर्दर उसको एक साल के लिए बढ़ा सकते हैं, दो साल के लिए खुलवाया था तो फर्दर दो साल के लिए खुलवा सकते हैं। आपने जितने पीरियड के लिए खुलवाया था फर्दर आप उतने और टाइम के लिए उसको बढ़ा सकते हैं। Interest to respective TD account on the day of maturity, और आपको इंटरेस्ट रेट वो मिलेगा, ठीक है, जो मैच्योरिटी के टाइम होगा, मैच्योरिटी के टाइम जो इंटरेस्ट रेट चल रहा होगा उसके हिसाब से फिर आपको आगे इंटरेस्ट मिलेगा।
Premature closure of account, अब आप उसको प्री मैच्योर ही उसको क्लोज करवाना चाहते हैं, मतलब कि उसकी परिपक्वता अवधि के पहले ही आप उसको क्लोज करवाना चाहते हैं, तो एक साल का जो टीडी अकाउंट है उसको कैसे क्लोज करवा सकते हैं? आफ्टर सिक्स मंथ्स, तो छः महीने बाद करवा सकते हैं। अब जो दो, तीन और पाँच साल के टीडी हैं उनको जो हमारा एक साल है उसके बाद हम क्लोज करवा सकते हैं। Interest two percent less than TD interest rate, तो जो हमारा टीडी इंटरेस्ट रेट होगा उससे दो परसेंट कम आपको इंटरेस्ट मिलेगा अगर आप उसको प्री मैच्योर क्लोज करवाते हैं। Transfer from one post office to another permitted, तो आप उसको एक पोस्ट ऑफिस से दूसरे पोस्ट ऑफिस ट्रांसफ़र भी करवा सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा M I S monthly income scheme, minimum amount for opening maximum. तो इसमें क्या है हमारे पास मिनिमम अमाउंट कितना चाहिए उसको ओपन करने के लिए, in multiple of one thousand rupees, तो एक हज़ार रुपये के मल्टीपल में, मतलब कि उसका मिनिमम जो अमाउंट है ओपन करने के लिए एक हज़ार रुपये, उसके बाद अगर आपने ज़्यादा करवाना है तो एक हज़ार रुपये के मल्टीपल में आप करवा सकते हैं। मैक्सिमम सिंगल के लिए फोर पॉइंट फाइव लाख है, अगर इंडिविजुअल खुलवा रहा है, सिंगल अकाउंट है, तो उसमें आपको साढ़े चार लाख रुपये तक आप खोल सकते हैं, अगर ज्वाइंट है तो नौ लाख रुपये तक खोल सकते हैं। Who can open, अब जो हमारा एम आई एस अकाउंट है उसको खुलवा कौन सकता है? ए सिंगल एडल्ट, ठीक है, एकल जो एडल्ट है वो खुलवा सकता है, वयस्क खुलवा सकता है। लगभग ये सारों के लिए सेम ही है कि कौन अकाउंट खुलवा सकता है, तो ये लगभग सभी में सेम ही है। Joint account up to three adults, अगर जॉइंट खुलवाना है तो एक साथ तीन एडल्ट्स वयस्क मिलकर खुलवा सकते हैं। A guardian on behalf of minor और person of unsound mind, minor above ten years, तो ये सारे मिल चाहें तो अकाउंट खुलवा सकते हैं। Nomination and account transfer facility available, तो इसमें हमें नामांकन की भी सुविधा मिल जाती है और अगर अकाउंट ट्रांसफ़र करना है तो उसकी फैसिलिटी भी अवेलेबल है। इंटरेस्ट, अब इसमें जो इंटरेस्ट मिलता है, जो हमें एम आई एस जो हमारी मंथली इनकम स्कीम है उसमें इंटरेस्ट कैसे मिलता है? Payable every month from date of opening, तो इसमें हमें हर महीने इंटरेस्ट मिल जाता है। जो जब हमने अकाउंट खुलवाया था, जिस तरीक को खुलवाया था उसी अगले तरीक को अगले महीने में हमें इंटरेस्ट मिल जाएगा। ई सी एस सर्विस यूज़, और इसका जो इंटरेस्ट है वो हमें किसके थ्रू मिलता है? ई सी एस, जो हमने पहले पिछले वीडियो में पढ़ा था, जो हमारी इलेक्ट्रॉनिक क्लियरेंस सर्विस है उसके थ्रू हमें ये मिल जाता है। जो उसमें बहुत सारी ट्रांजैक्शंस को करने के लिए इसका यूज़ किया जाता था, तो उसी जो ट्रांजैक्शन है, जो उसी सर्विस का जो हमारी ई सी एस है वो हमने बताया था कि एम आई एस में यूज़ होता है, तो यहाँ पर उसका यूज़ किया जाता है। पर premature closure of account, if closed after one year and before three years, two percent deducted from deposit. अगर आपने जो आपका अकाउंट है एम आई एस का एक साल के बाद और तीन साल के पहले आपने क्लोज करवाया तो दो परसेंट आपके अमाउंट में से डिडक्ट कर लिया जाएगा, जो आपने डिपॉजिट करा होगा उसका टू परसेंट डिडक्ट कर लिया जाएगा। After three years but before five years, अब तीन साल के बाद बंद करा है बट फाइव साल फाइव पाँच साल के पहले बंद कर दिया है तो एक एक परसेंट उसमें डिडक्ट कर लिया जाएगा जो भी आपने अमाउंट डिपॉजिट करा होगा। In joint account all joint holders have equal share, तो अगर जो जॉइंट अकाउंट है तो उसमें जितने भी जॉइंट होल्डर्स होंगे उनका इक्वल शेयर होगा इन इन्वेस्टमेंट, जो इन्वेस्टमेंट करी होगी उसमें इक्वल शेयर होगा उनका। Any number of accounts but investment only 4.5 lakh, तो एक इंडिविजुअल एक पोस्ट ऑफिस में जितने मर्जी अकाउंट खुलवा सकता है एम आई एस के, बट जितना भी उसने जमा कर, जितने भी अकाउंट खुलवाए हैं उनमें जितना सम डिपॉजिट किया है उसकी जो इन्वेस्टमेंट है वो 4.5 लाख से साढ़े चार लाख से ज़्यादा नहीं होगी। Conversion single to joint and vice versa permitted, तो इसमें कन्वर्शन अवेलेबल है कि अगर आपने सिंगल अकाउंट खुलवाया, अब आप उसको, उसको ज्वाइंट करवाना चाहते हैं तो आप करवा सकते हैं, और ज्वाइंट है तो उसको सिंगल भी करवा सकते हैं, अलो है। Maturity five years from opening date, तो इसमें मैच्योरिटी हमें कब मिलती है, पाँच साल पूरे होने के बाद, ठीक है। इसकी जो मैच्योरिटी टाइमिंग है वो पाँच ईयर है। Senior citizen saving scheme account जो हमारी एस सी एस एस है, interest payable from thirty first March, thirty September, thirty first September in first instance. Minimum amount for open account, तो जो हमारा एस सी एस एस का अकाउंट है उसको मिनिमम हम कितने रुपए से खुलवा सकते हैं, only one deposit in account in multiple of one thousand rupees. तो एक हज़ार रुपये के डिपॉजिट में हम उस अकाउंट में सिर्फ एक ही बार, ठीक है, एक बार जो आपने अकाउंट खुलवाया उसमें सिर्फ एक ही बार आप पैसे जमा कर सकते हैं और वो एक हज़ार रुपये के मल्टीपल में होने चाहिए और आप मिनिमम एक हज़ार रुपये कर सकते हो उसमें deposit. Maximum not exceeding fifteen lakh, और इसमें मैक्सिमम लिमिट कितनी है, पंद्रह लाख रुपये। Who can open, तो इसको अब जो हमारा सीनियर सिटीजन अकाउंट है इसको कौन कौन खुलवा सकता है, इंडिविजुअल अबव सिक्सटी ईयर्स, ठीक है, कोई भी व्यक्ति जो साठ साल से ऊपर है। Retired civilian employee fifteen fifty five to sixty years, तो कोई भी रिटायर्ड एम्प्लॉय पचवंजा से साठ साल के बीच में uh, की उम्र का वो खुलवा सकता है within one month from retirement. तो अपनी रिटायरमेंट के एक महीने बाद पचवंजा से साठ साल की उम्र का कोई भी जो रिटायर्ड सिविलियन एम्प्लॉय जो भी है रिटायर होता है वो खुलवा सकता है। For defence service fifty years, अगर कोई डिफेंस सर्विस से रिटायर होता है तो वो पचास साल की उम्र में खुलवा सकता है। Joint account with spouse only, तो अगर जॉइंट अकाउंट खुलवाना है सीनियर सिटीजन अकाउंट में तो सिर्फ स्पाउस के साथ ही खुल सकता है, पति या पत्नी दोनों मिलकर ही खुलवा सकते हैं, तीसरा कोई नहीं खुलवा सकता है। Benefits of section eighty C of income tax act 1961, तो इसमें हमें जो आ, हमारा इनकम टैक्स का सेक्शन एटी एटी सी है उसके अंडर इसको छूट है इनकम टैक्स में। इंटरेस्ट, अब जो इसमें इंटरेस्ट मिलता है वो कैसे मिलता है, पेएबल ऑन क्वार्टरली बेसिस, तो इसमें इंटरेस्ट क्वार्टरली बेसिस में मिलेगा on first working day of April, July, October और जनवरी। तो जो भी हमारे अप्रैल, जनवरी, अक्टूबर और फिर जनवरी के फर्स्ट वर्किंग डे होंगे उसमें हमें इसका इंटरेस्ट मिलेगा। Auto credit in S B accounts by E C S, तो जो हमारी इलेक्ट्रॉनिक क्लियरेंस सर्विस है उसके थ्रू ऑटो क्रेडिट हो जाएगा ये एस बी अकाउंट में। Total interest exceed fifty thousand taxable. अब जो हमारा पचास हज़ार से ऊपर का जो भी अमाउंट होगा इंटरेस्ट का वो टैक्सेबल होगा, नहीं तो इसमें टैक्स फ्री है ये। इन ए फाइनेंशियल ईयर, तो एक साल में पचास हज़ार से ऊपर का जो भी इंटरेस्ट होगा वो उस टैक्सेबल होगा। प्री मैच्योर क्लोजर, अगर हमने उसको समय से पहले उसको बंद करना है तो close any time after date of opening, तो हम उसे किसी भी टाइम, ठीक है, ओपन करने के किसी भी टाइम उसको बाद उसको क्लोज कर सकते हैं। Close before one year no interest payable, अगर हमने एक साल के पहले ही उसको बंद करवा लिया तो उसमें कोई भी इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। अगर उसमें कोई इंटरेस्ट मिला होगा तो रिकवर्ड फ्रॉम डिपॉजिट, तो जो डिपॉजिट करा होगा उसमें से उसको भी रिकवर कर लिया जाएगा। Closed after one year but before two years, अगर आपने उसको एक साल के बाद बंद कराया बट दो साल से पहले बंद कराया तो इसके लिए आपको डेढ़ परसेंट जो आपका अमाउंट होगा वो उसमें से डिडक्ट कर लिया जाएगा, जो आपने डिपॉजिट करा होगा उसमें से डेढ़ परसेंट कट जाएगा। Closed after two years but before five years, तो अगर आपने दो साल के बंद उसको बाद उसको बंद कराया बट पाँच साल से पहले कराया तो ऐसी स्थिति में एक परसेंट अमाउंट कट जाएगा। Maturity five years from date of opening, तो इसकी मैच्योरिटी कब होगी? पाँच साल के बाद, जब आपने अकाउंट खुलवाया उसके पाँच साल के बाद इसकी मैच्योरिटी होगी। In case death of account holder, अब जो अकाउंट होल्डर है अगर उसकी डेथ हो जाती है किसी केस में तो account earn interest at rate of post office saving account, तो जो पोस्ट ऑफिस सेविंग अकाउंट होगा, जो अकाउंट खुलवाया होगा उसने, उसको पोस्ट ऑफिस सेविंग अकाउंट का इंटरेस्ट मिलेगा। In case spouse as joint holder, अगर जो उसने अपनी पत्नी या फिर पति जो भी होगा, स्पाउस होगा, उसने अगर उसके साथ ज्वाइंट अकाउंट है तो फिर account will continue till maturity, तो मैच्योरिटी तक वो अकाउंट कंटिन्यू रहेगा। बट इसमें क्या है कि जो स्पाउस है is eligible to open S C S S account, तो जो हमारा स्पाउस है वो सीनियर सिटीजन अकाउंट खुलवाने के लिए एलिजिबल होना चाहिए and not have another S C S S account, और उसका कोई और अन्य सीनियर सिटीजन अकाउंट नहीं होगा तो वो इसको कंटिन्यू कर सकता है। एक्सटेंशन ऑफ अकाउंट, अगर उसने आगे बढ़ाना है, उसको एक्सटेंड करना है तो for further period of three years, तो वो तीन साल के लिए उसको और एक्सटेंड कर सकता है फ्रॉम डेट ऑफ मैच्योरिटी, तो मैच्योरिटी की डेट के बाद उसको तीन साल के लिए और बढ़ाया जा सकता है। Extended within one year from of maturity, और जो एक्सटेंड करेगा वो एक साल के भीतर कर देना उसको करना पड़ेगा, जो मैच्योरिटी है उसके एक साल के अंदर वो करना होगा। नॉमिनेशन और अकाउंट ट्रांसफ़र फैसिलिटी is available, तो इसमें नामांकन की भी सुविधा है और अकाउंट अगर ट्रांसफ़र करना है एक पोस्ट ऑफिस से दूसरे पोस्ट ऑफिस तो उसकी सुविधा भी उपलब्ध है। Account up to one lakh cash, तो अगर आपने एक लाख रुपए तक अपने अकाउंट खुलवाना है तो आप कैश दे सकते हैं, बट अगर आपने एक लाख रुपए से ऊपर है तो आपको चेक देना पड़ेगा। उसके बाद आता है हमारा पब्लिक प्रोविडेंट फंड, जो हमारा पीपीएफ होता है, और होता है कितने साल के लिए? ये अकाउंट जो हमारा पंद्रह साल के लिए खुलता है। मिनिमम अमाउंट फॉर ओपनिंग, तो मिनिमम कितने रुपए से खोल सकते हैं इसे? फाइव हंड्रेड रुपीज़ से, एंड मैक्सिमम लिमिट डेढ़ लाख। तो इसमें हमारे पास मिनिमम हम पाँच सौ रुपये से खोल सकते हैं और मैक्सिमम जो इसकी लिमिट है वो एक साल में हम इसमें डेढ़ लाख रुपया जमा करवा सकते हैं। Deposit can be in lump sum और इन इंस्टॉलमेंट्स, तो एक ही बार में भी जमा करवा सकते हैं डेढ़ लाख, या फिर मंथली या किस्तों में भी इसको जमा करवा सकते हैं। हु कैन ओपन, तो जो हमारा पब्लिक प्रोविडेंट फंड अकाउंट है इसको कौन खुलवा सकता है? ए सिंगल एडल्ट, तो एक वयस्क खुलवा सकता है, इंडिया का रेजिडेंट होना चाहिए, guardian on behalf of minor और पर्सन ऑफ अनसाउंड माइंड, तो माइनर भी खुलवा सकता है या ऐसा व्यक्ति जिसका जो दिमागी हालत है वो ठीक नहीं है वो भी खुलवा सकता है, बट किसके थ्रू, गार्डियन के through. Only one account can be open either in post office और एनी बैंक। तो इसका जो पीपीएफ का अकाउंट है वो या तो हम पोस्ट ऑफिस में खुलवा सकते हैं या किसी भी बैंक में, बट एक ही अकाउंट खुलेगा आप ऑल इंडिया में, चाहे बैंक में खुलवाओ चाहे पोस्ट ऑफिस में। Amount deposit in multiple of fifty rupees. अब आप जो अमाउंट डिपॉजिट करोगे उस अकाउंट में तो वो किसके मल्टीपल में होगा, पचास रुपये के मल्टीपल में। Account can be open by cash और चेक, तो जब अकाउंट खोलेंगे उसको बाई चेक भी दे सकते हैं तो कैश भी दे सकते हैं। उसके बाद आता है हमारा discontinuation of account. If not made minimum deposit of five hundred rupees in a financial year, तो अगर आपने एक फाइनेंशियल ईयर में मिनिमम डिपॉजिट नहीं करा, जो फाइव हंड्रेड रुपीज़ है वो नहीं करे हैं, पीपीएफ अकाउंट बिकम डिसकंटिन्यूड, तो आपका जो पीपीएफ अकाउंट होगा वो डिसकंटिन्यू हो जाएगा। Loan withdrawal facility not available on discontinue discontinued account, तो जो डिसकंटिन्यू अकाउंट होगा उस पर ना ही आपको लोन फैसिलिटी मिलेगी, ना ही आप उस पैसे को विड्रॉल कर सकते हैं। फॉर रिवाइव्ड डिसकंटिन्यूड अकाउंट, अगर आपने रिवाइव करना है, जो डिसकंटिन्यू अकाउंट हो गया है उसको आपने फिर से चालू करना है, deposit minimum five hundred rupees plus fifty rupees default, तो आपको मिनिमम फाइव हंड्रेड रुपीज़ प्लस पचास रुपये उसके साथ डिफ़ॉल्ट जमा करना है। और डिफ़ॉल्ट कैसे लगेगा, मान लो आपने एक फाइनेंशियल ईयर में आपका अकाउंट डिसकंटिन्यू है तो उसके लिए आपको पचास रुपये डिफ़ॉल्ट लगेगा। अब आपने दूसरे साल भी नहीं करवाया तो उसके लिए आपको पचास प्लस एक पहले साल का हो गया, फिर दूसरे साल का पचास रुपये हो गया, ऐसे डिफ़ॉल्ट लगेगा उस पर। Interest credit to account at the end of each financial year, और जो हमारा पीपीएफ का इंटरेस्ट होगा वो सेविंग अकाउंट में जितने हमारा फाइनेंशियल ईयर के एंड में वो खुद ब खुद अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। Interest earned tax free under income tax act, और जो हमारा पीपीएफ अकाउंट होगा उसमें जो टैक्स हमें इंटरेस्ट मिलेगा वो टैक्स फ्री होगा। लोन, इसमें आपको लोन की सुविधा मिल जाएगी after one year but before five years, ठीक है, एक साल के बाद पर पाँच साल से पहले आपको इसमें लोन की सुविधा मिल जाएगी। Loan taken up to twenty five percent of balance, तो आपने जितना भी अमाउंट डिपॉजिट करा होगा उसका ट्वेंटी फाइव परसेंट आपको लोन मिल जाएगा। Only one loan in one financial year, एक फाइनेंशियल ईयर में सिर्फ एक ही लोन ले सकते हो और सेकंड लोन तभी मिलेगा आफ्टर फर्स्ट लोन क्लियर, जब पहला जो लोन लिया है उसको क्लियर करने के बाद ही सेकंड लोन मिलेगा। Loan within thirty six months repaid, अगर जो आपने लोन लिया है उसको आपने थर्टी सिक्स मंथ्स यानी कि तीन साल के पहले पहले आपने उसको रीपे कर दिया, आपने उसको वापस कर दिया, तो लोन इंटरेस्ट जो होगा एक परसेंट पर एनुम के हिसाब से लगेगा। But loan repaid after thirty six months, अगर आपने तीन साल के बाद आपने वो रीपे करा है तो उसके लिए जो लोन पे इंटरेस्ट लगेगा वो सिक्स परसेंट पर एनुम के हिसाब से लगेगा। विड्रॉल, अब इसमें विड्रॉल आपको विड्रॉल की फैसिलिटी मिल जाती है, take one withdrawal after five years, तो आप पाँच साल के बाद आप एक विड्रॉल ले सकते हैं।
Withdrawal can be taken up to fifty percent of balance, तो जो आपका बैलेंस होगा अकाउंट में उसके फिफ्टी परसेंट की आप विड्रॉल ले सकते हैं। Maturity after fifteen years financial years excluding financial year of account opening, तो जो अकाउंट ओपनिंग फाइनेंशियल ईयर है उसके साथ उसको मिला के कुल पंद्रह फाइनेंशियल ईयर्स के लिए इसको जो होता है इसके बाद इसकी मैच्योरिटी होती है। Extend account for further five years, जो इसको एक्सटेंड भी किया जा सकता है पाँच सालों के लिए, ठीक है। जो हमारा पीपीएफ अकाउंट है पंद्रह साल के लिए खुलेगा, अगर आपको उसको एक्सटेंड करना है तो पाँच साल के लिए आप उसको एक्सटेंड भी कर सकते हैं। Discontinued account can be extended, can't be extended, तो जो हमारा डिसकंटिन्यूड अकाउंट होगा उसको आप एक्सटेंड नहीं कर सकते हैं। प्री मैच्योर क्लोजर, अब आप उसको समय से पहले बंद करना चाहते हो तो कैसे कर सकते हैं? Allowed after five years under condition, तो आप उसको पाँच साल के बाद क्लोज करवा सकते हैं, बट उसमें कुछ कंडीशंस हैं। Life threatening disease of account holder, spouse और चिल्ड्रन, तो अगर किसी भी अगर अकाउंट होल्डर है उसको या फिर उसके उसके पति या पत्नी को जो भी होगा या फिर उसके बच्चों को कोई लाइफ थ्रेटनिंग डिसीज़ है, जानलेवा बीमारी है कोई, higher education of account holder और डिपेंडेंट चिल्ड्रन, तो अगर अकाउंट होल्डर है जो उसको हायर एजुकेशन के लिए चाहिए या फिर उसके जो आश्रित उस पर जो भी बच्चे हैं उसके उनके लिए चाहिए, या फिर चेंज रेजिडेंट स्टेटस, अगर वो अब इंडिया छोड़ के कहीं और देश में रहने वाला है, जाने वाला है, तो उस स्थिति में उसको प्री मैच्योर भी क्लोज करवाया जा सकता है। Pre mature closure deduction one percent interest, तो जो इंटरेस्ट होगा उसकी वन परसेंट डिडक्शन कर ली जाएगी। डेथ ऑफ अकाउंट होल्डर, अब अगर अकाउंट होल्डर है उसकी डेथ हो जाती है, shall be closed and nominee legal heir not allowed to continue, तो वो अकाउंट जो होगा पीपीएफ अकाउंट होगा उसको क्लोज कर दिया जाएगा, जो उसका वारिस होगा या जो भी लीगल हायर होगा वो कंटिन्यू नहीं कर सकता है उस अकाउंट को। At the time of at the time of closure due to death, ठीक है, अगर डेथ की वजह से उसको अकाउंट को क्लोज कर रहे हैं, PPF rate of interest paid, तो जो उसकी डेथ तक का, ठीक है, जो इंटरेस्ट मिलेगा वो कैसे मिलेगा, जो पीपीएफ इंटरेस्ट रेट होगा उसके हिसाब से मिलेगा। नेक्स्ट आता है हमारा Sukanya Samriddhi account S S A. Minimum amount for opening account two fifty rupees, तो जो हमारा सुकन्या समृद्धि अकाउंट है उसको मिनिमम टू फिफ्टी रुपीज़ से खुलवा सकते हैं, मैक्सिमम डेढ़ लाख रुपए उसमें एक साल में आप जमा कर सकते हैं। Subsequent deposit multiple of fifty rupees, तो उसमें सब्सिक्वेंट उसके बाद आगामी जो भी आप डिपॉजिट करेंगे पचास रुपये के मल्टीपल में होगा। हु कैन ओपन अकाउंट, अब जो हमारा सुकन्या समृद्धि अकाउंट है उसको खुलवा कौन सकता है, by guardian in name of girl child below age ten years, तो उसको गार्डियन खुलवा सकते हैं लड़की के बिहाफ में जो दस साल से कम की लड़की है उसके लिए खोल सकते हैं, उसको गार्डियन के थ्रू खुलेगा। Only one account either in bank और पोस्ट ऑफिस, और एक दस साल की कम बच्ची के लिए एक ही सुकन्या समृद्धि अकाउंट खुलेगा, चाहे वो बैंक में खुलवाएँ चाहे वो पोस्ट ऑफिस में खुलवाएँ। Account can be opened for maximum two girls in a family, तो जो सुकन्या समृद्धि अकाउंट है मैक्सिमम दो लड़कियों के लिए खोला जा सकता है एक ही फैमिली में। Deposit अब जो उसमें डिपॉजिट करेंगे वो कैसे करेंगे, account open with minimum two fifty rupees. सबसे पहले जो अकाउंट ओपन होगा वो मिनिमम टू फिफ्टी रुपीज़ से ओपन होगा, आप ज़्यादा से भी खुलवा सकते हैं। Minimum deposit in financial year two fifty rupees, तो कम से कम डिपॉजिट कितना करना पड़ेगा आपको एक फाइनेंशियल ईयर में, टू फिफ्टी रुपीज़, और मैक्सिमम आप कितना कर सकते हैं, डेढ़ लाख रुपए। Amount deposit in e multiple of rupees fifty, और जो आप डिपॉजिट करेंगे उसमें वो कितने रुपए के मल्टीपल में होगा, पचास रुपये के। Deposit can be made maximum up to completion of fifteen years from the date of opening. तो जिस तरीके को आपने खुलवाया उसके बाद आप पंद्रह साल पूरे होने तक उसमें डिपॉजिट, ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह साल पूरे होने तक उसमें डिपॉजिट कर सकते हैं। If not deposit minimum two fifty rupees in financial year, अगर एक फाइनेंशियल ईयर में आपने टू फिफ्टी रुपीज़ उसमें डिपॉजिट नहीं करे हैं, ट्रीटेड एज डिफॉल्टेड अकाउंट, तो उसको डिफॉल्टेड अकाउंट माना जाएगा। Defaulted account can be revived before completion of fifteen years, तो जो हमारा डिफॉल्टेड अकाउंट है उसको रिवाइव कर सकते हैं, बट कब, पंद्रह साल पूरे होने से पहले। Paying minimum two fifty rupees plus पचास रुपये डिफ़ॉल्ट, तो इसमें आपको two fifty rupees minimum plus उसके साथ फॉर ईच डिफ़ॉल्टेड ईयर के लिए आपको प्रत्येक जितने भी डिफ़ॉल्ट हुए हैं, आपने जितने साल जमा नहीं करवाया फाइनेंशियल ईयर, उतने हिसाब से पचास पचास रुपये आप जोड़ते जाएंगे, उस हिसाब से आपको वो देने पड़ेंगे, तब जाके वो रिवाइव होगा। Interest credit account at the end of each financial year. अब जो सुकन्या समृद्धि अकाउंट में इंटरेस्ट लगता है वो कैसे मिलता है, प्रत्येक फाइनेंशियल ईयर के लास्ट में वो आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाता है, जो सुकन्या समृद्धि अकाउंट है, अर्न ऑन क्वार्टरली बेसिस, और ये क्वार्टरली बेसिस पे आपको मिलता है। Interest earned is tax free under income tax act, तो जो हमारा सुकन्या समृद्धि अकाउंट में जो इंटरेस्ट बनता है वो इनकम टैक्स से फ्री है, उसमें इनकम टैक्स में छूट है। ऑपरेशन ऑफ अकाउंट, अब जो ऑपरेट कौन करेगा जो हमारा सुकन्या समृद्धि अकाउंट होगा, operated by the guardian till girl child attain the age of majority eighteen years. तो जब तक जो हमारी लड़की है जिसकी एज दस साल से कम थी, जिसका एस एस ए का अकाउंट है, जब तक वो अठारह साल की नहीं हो जाती तब तक उसको ऑपरेट कौन करेगा, जो उसके गार्डियन होंगे। विड्रॉल, अब इसमें विड्रॉल कब कर सकते हैं, अटेन एज एटीन और पास्ट टेंथ स्टैंडर्ड, जब लड़की एटीन साल की हो जाती है या फिर वो दसवीं पास कर लेती है। Taken up to fifty percent of balance at the end of preceding financial year, तो जो लास्ट फाइनेंशियल ईयर होगा उसके उसमें जो भी उसका बैलेंस होगा उसका वो पचास परसेंट वो विड्रॉल कर सकते हैं। प्री मैच्योर क्लोजर, अगर समय से पहले अकाउंट को क्लोज करवाना है after five years from opening date, तो ओपनिंग डेट के पाँच साल बाद उसको कर सकते हैं। ऑन डेथ, अगर डेथ हो जाती है किसी केस में तो पोस्ट ऑफिस सेविंग इंटरेस्ट जो होगा वो मिलेगा। Life threatening disease of account holder, अगर कोई जानलेवा बीमारी है जो अकाउंट होल्डर है उसको, या फिर डेथ ऑफ गार्डियन, तो ऐसी स्थिति में उसको प्री मैच्योर क्लोज भी करवा सकते हैं। क्लोजर ऑन मैच्योरिटी, अब मैच्योर होने पे क्लोज कब होगा, तब क्या होगा, after twenty twenty one years from date of opening, तो खाता खुलने के इक्कीस साल बाद, ठीक है, from the date of opening twenty one years तो क्लोज होगा वो अकाउंट। और एट टाइम ऑफ मैरिज, या फिर जो शादी है उसके समय होगा, और अटेनिंग एज एटीन ईयर्स, या फिर अठारह साल की उम्र होने पर या फिर मैरिज होने पर। अगर मैरिज होने पर क्या है कि वन मंथ बिफोर और थ्री मंथ्स आफ्टर मैरिज, तो शादी होने के एक महीने पहले ले सकते हैं या फिर शादी होने के तीन महीने बाद तक भी जो मैच्योरिटी है वो ले सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा नेशनल सेविंग्स सर्टिफिकेट्स एन एस सी। तो एन एस सी हमारे फाइव साल के लिए होते हैं। Minimum amount for opening account one thousand rupees in multiple of hundred rupees. तो जो हमारे नेशनल सेविंग्स की सर्टिफिकेट्स हैं वो एक हज़ार रुपये के ले सकते हैं हम, और किसके मल्टीपल में ले सकते हैं, सौ रुपये के, ठीक है। एक हज़ार रुपये से अपने ज़्यादा लेने हैं तो सौ रुपये के मल्टीपल में आप ले सकते हैं। एंड नो मैक्सिमम लिमिट, और इसकी मैक्सिमम कोई लिमिट नहीं है। Interest compound annually but payable at monthly, तो इसमें जो इंटरेस्ट मिलेगा वो एनुअली कंपाउंडेड होगा, बट जो मिलेगा वो मैच्योरिटी के टाइम मिलेगा। Who can open, अब जो हमारा नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट्स है उनका जो अकाउंट है वो ओपन कौन कर सकता है? ए सिंगल एडल्ट, एक सिंगल वयस्क, joint account up to three adults, तीन वयस्क मिलकर भी कर सकते हैं। Guardian on behalf of minor person of unsound mind, तो माइनर भी खुलवा सकता है या जो दिमागी रूप से कमज़ोर है वो भी खुलवा सकता है, बट गार्डियन के through. Minor above ten years, एक माइनर जो दस साल से ऊपर है वो भी खुलवा सकता है। डिपॉजिट, अब इसमें डिपॉजिट कैसे करेंगे? मिनिमम एक हज़ार रुपये डिपॉजिट करेंगे और उसके बाद अगर इससे ज़्यादा करना है तो सौ रुपये के मल्टीपल में आप कर सकते हैं। मैक्सिमम नो लिमिट, इसमें मैक्सिमम कोई भी लिमिट नहीं है। Any number of account can be opened, तो इसमें जो एन एस सी है उसमें ये आपके पास कोई लिमिट नहीं है, आप जितने चाहें उतने अकाउंट खुलवा सकते हैं। Deposit deduction under section eighty C of income tax act, तो इसमें जो डिपॉजिट होगा उस पर जो हमारा section eighty C income tax act है उसके अंडर आपकी डिडक्शन होगी। Maturity five years from date of opening, तो इसकी मैच्योरिटी जो एन एस सी की मैच्योरिटी है वो पाँच साल के बाद होगी, जब आपने अकाउंट खुलवाया उसके पाँच साल बाद। Transfer account from one person to another person, अब आप अगर एन एस सी जो सर्टिफिकेट्स हैं उसमें अगर आपको एक पर्सन से दूसरे पर्सन को आपने ट्रांसफ़र करना है तो क्या होगा, transfer from one person to another person only once, तो इसको सिर्फ एक ही बार ट्रांसफ़र कर सकते हैं आप। On death of account holder to nominee और लीगल हायर, अगर डेथ हो जाती है जो अकाउंट होल्डर है उसकी तो उसके नॉमिनी या लीगल हायर जो होगा उसको वो ट्रांसफ़र किए जाएंगे ऑन ऑर्डर बाई कोर्ट या फिर को जो कोर्ट का ऑर्डर होगा उसके आधार पर। प्रोसीजर, अब इसमें प्रोसीजर क्या है, जब भी ट्रांसफ़र करते हैं एन एस सी अकाउंट जो सर्टिफिकेट्स होते हैं, old certificate is not discharge, तो जो पुराने सर्टिफिकेट होते हैं उनको डिस्चार्ज नहीं किया जाता है, बट क्या किया जाता है उनका ओल्ड नेम राउंडेड, जो पुराना नाम लिखा होगा जो अकाउंट होल्डर का नाम होगा उसको राउंड कर दिया जाएगा। Name of new holder written, और जो नया अकाउंट होल्डर होगा उसका नाम लिखा जाएगा। On old certificate and on purchase application, जो पुराना सर्टिफिकेट होगा और जो परचेज एप्लीकेशन आपने दी होगी उसके ऊपर राउंड करके जो पुराना नाम होगा उसको राउंड करके नया नाम लिख दिया जाएगा। Then post master sign, designation stamp और डेट स्टैम्प, उसके बाद जो पोस्ट मास्टर होगा वो साइन करेगा और डेजिग्नेशन स्टैम्प लगाएगा और उसके बाद डेट स्टैम्प लगाएगा। N S C issue in form of passbook, जो हमारे नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट्स हैं वो किसके रूप में हमें इशू होते हैं, पासबुक में, पासबुक के रूप में वो इशू किए जाते हैं।
प्री मैच्योर क्लोज, क्लोजर, तो जो हमारे एन एस सी है, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट्स हैं, उनको प्री मैच्योर क्लोजर कब करवा सकते हैं? Not be prematurely closed before five years except, तो हम उन्हें पाँच साल से पहले प्री मैच्योर क्लोज नहीं करवा सकते हैं, बट अगर डेथ ऑफ सिंगल अकाउंट और any or all the account holders in a joint account, अगर जो हमारा सिंगल अकाउंट होल्डर है तो उसकी डेथ हो जाती है, या फिर अगर जॉइंट अकाउंट है तो उसमें सभी की डेथ हो जाती है, तो ऐसी स्थिति में उसको प्री मैच्योर क्लोज करवा सकते हैं। On forfeiture by a pledge being a gazetted officer, अगर राजपत्रित अधिकारी को प्लेज किए हों ऑन ऑर्डर बाई कोर्ट, अगर कोर्ट ने ऑर्डर दिया हो स्पेसिफाइड अथॉरिटी को, ठीक है, तो ये सारी स्थिति में आप उसको प्री मैच्योर क्लोज करवा सकते हैं। किसान विकास पत्र जो हमारे के वी पी होते हैं, मिनिमम अमाउंट फॉर ओपनिंग, तो के वी पी हम मिनिमम वन थाउजेंड रुपीज़ से खुलवा सकते हैं इन मल्टीपल ऑफ हंड्रेड रुपीज़। अगर इससे ज़्यादा खुलवानी है तो सौ रुपये के मल्टीपल में खुलवाएंगे एंड नो मैक्सिमम लिमिट, और इसमें मैक्सिमम कोई भी लिमिट नहीं है। इंटरेस्ट कंपाउंडेड एनुअली, तो जो ब्याज मिलेगा वो एनुअली कंपाउंडेड होगा। हु कैन ओपन, अब इसे खुलवा कौन सकता है? Single adult, joint account up to three adults, guardian on behalf of minor person of unsound mind, minor above ten years, any number of accounts can be open. तो जो हमारे के वी पी के अकाउंट है वो हम किसी भी आ, संख्या में खुलवा सकते हैं, जितने चाहे उतने खुलवा सकते हैं। Pledging of account K V P and N S C, अब हमारे जो किसान विकास पत्र है या नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट है, हम किसको प्लेज करते हैं, तो दोनों ही ए सेम ही है, सेम ही व्यक्ति को हम प्लेज करेंगे। किसान विकास पत्र और national saving certificates pledged और transferred as security by submitting prescribed application from an from at concern post office. तो जब भी हम किसान विकास पत्र और नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट्स जो प्लेज करने हैं या फिर ट्रांसफ़र करने हैं एज सिक्योरिटी, तो उसके लिए हमें एक निर्धारित एप्लीकेशन सबमिट करनी पड़ती है संबंधित जो पोस्ट ऑफिस होगा। ट्रांसफ़र प्लेजिंग टू अथॉरिटीज़, तो जो अथॉरिटीज़ हैं कौन कौन है वो, president of India, governor of state, या प्रेसिडेंट को कर सकते हैं या जो गवर्नर है स्टेट का उसको कर सकते हैं। RBI, scheduled bank, cooperative society या कोऑपरेटिव बैंक, तो इनको भी कर सकते हैं। कॉरपोरेशन, पब्लिक और प्राइवेट, गवर्नमेंट कंपनी और local authority, house housing finance company, तो आप इन सभी को प्लेज कर सकते हैं। Transfer of KVP from one person to another person, premature और परचेज सेम एज एनएससी, तो जो हमारी केवीपी के लिए है, जो हमारी एनएससी के लिए नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट के लिए सेम वो केवीपी के लिए भी है। Certificate and cash premature closure, अगर आपने जो हमारे केवीपी किसान विकास पत्र लिए हैं, अगर आपने उनको प्री मैच्योर क्लोज करवाना है या फिर एन कैश करवाना है तो आप कितने समय बाद करवा सकते हैं, तो दो साल छः महीने के बाद, मतलब कि ढाई साल के बाद करवा सकते हैं। And close any time before maturity, या फिर आप उसको मैच्योरिटी से पहले किसी भी टाइम करवा सकते हैं in case section E in case NSC. तो हमने नेशनल सेविंग स्कीम के जो सेक्शन ई में पढ़ा, ठीक है, वही सेम इसमें भी अप्लाई होता है। Schedule of fees, issue of duplicate passbook, अगर आपने डुप्लीकेट पासबुक इशू करवानी है तो उसके लिए आपको जो फीस लगेगी पचास रुपये लगेगी। इशू स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट और deposit receipt twenty rupees in each case, अगर आपने जो अकाउंट है उसकी स्टेटमेंट इशू करवानी है या फिर डिपॉजिट रिसिप्ट चाहिए तो आपको बीस रुपये आपको जो लगेगी। लॉस्ट म्यूचुअलाइड Issue passbook in lie or lost mutually certificate, अगर आपकी जो पासबुक है वो गुम हो गई है या फिर आपका जो उसके रजिस्ट्रेशन है वो करवानी है आपको दोबारा से, तो इसके लिए आपको दस रुपये लगेंगे रजिस्ट्रेशन के साथ। कैंसिल और चेंज ऑफ नॉमिनी, अगर आपने उसको कैंसिल करना है या जो नॉमिनी है उसको चेंज करना है तो पचास रुपये लगेंगे। Transfer of account hundred rupees, अगर आपने अकाउंट ट्रांसफ़र कराना है तो सौ रुपये लगेंगे। प्लेजिंग ऑफ अकाउंट, अगर प्लेज करना है अकाउंट को तो हंड्रेड रुपीज़ लगेंगे। Issue cheque book in S B account, अगर जो एस बी अकाउंट है उसकी आपने चेक बुक इशू करवानी है। No fees up to ten leaves, तो दस चेक तक आपको उसके लिए कोई फीस नहीं देनी पड़ेगी। दो दस चेक के लिए जो उसके पन्ने होंगे, दस एक, एक दस पन्ने होंगे एक चेक के, तो उसके लिए आपको कोई फीस नहीं देनी पड़ेगी इन कैलेंडर, एक कैलेंडर वर्ष में। And thereafter two rupees per cheque, उसके बाद दस पन्नों के बाद प्रत्येक चेक के लिए आपको दो रुपये देने पड़ेंगे। Charge of dishonour of cheque, अगर आपने चेक का अनादर किया तो उसके लिए आपको सौ रुपये देने पड़ेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, आज हम यहीं तक पढ़ते हैं, नेक्स्ट हम अगले वीडियो में देखेंगे। ठीक है, ओके, थैंक यू।